गुड मॉर्णिंग इस्टुरेंट्स आज हम हिंदी ग्रामर का फोल लेसर लेंक पड़ेंगे जैसा कि आपको इस लेसर में बताया गया है कि लेंक इससे कहते हैं वह कितने उसके कितने प्रेद हैं और उनकी डेश दिफिनेशन दथा सबसे पहले लेंकर परिवार्टन आज़ी के बारे में हम पड़ेंगे तो चलिए सबसे पहले लेंकर इसे कहते हैं शक्तिक इस रूप से उसके गुरोश या हिस्तिक होने मेंहों कताव चलता है कि उसे लेंक इसके है समझे तो शक्त के सिसुप कुली की डाटेशनी के को ुरुस कांडर जाती नहुंग दुना है जैसे पृता, दाथा, आना, हाथी, हाथा समझे है स्प्रीली लि chef पिस सूरुछ से स्प्री या माता का लगर होता है जैसे स्प्रीली कह downward उदारण, पॉभर, ओध, दाधि, नानी, आधि समझे ना तो लिक इसे करते इसके पिते बढ़े दे और इनकी बोनों विपोगों की डेफिनेशन बताईएजी। इसके अनावा भी तो इस lesson में आपके पढ़ेगे के इनी पहिंजान और ले परिवर्ट के परिवर्टन कुछ पीयों के आदार पर अगया सब इस lesson में पढ़ेगे उचलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट लेग लेग लेशन फोर लेग और अध्वा जादी इस्त्री जादी की पहचान कराते हैं समझ रहे हैं यह आपको मैंने बताया definition की हुई है संसार में एवनुश्य को दो जातियों में कुपाटा गया दोड़ा इसंसार में मनुश्य को दो जातियों में बटा गया एक नर्श अले मादा समझ गया ना पुछ और इस्त्री लेग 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 से हमें जाताय की कोई प्राड अध्वा व्यप्ति पुरुश जाती का है या इस्त्री जाती का है निम्डे लिकित प्राणियों के चित्रों को देखी और लिक को समझी पुरुष जाती इस्त्री जाती लड़का लड़की पुरुष जाती इस्त्री जाती शेर शेर उपड़ दियेगे चित्रों में लड़का और शेर लड़का तथा शेर पुरुष जाती के है अता लड़का तथा शेर पुरुष शब्द पुरुष जातिके हैं तथा लड़की और शेर भी इस्त्री जातिके हैं अता लड़की और शेर भी इस्त्री जातिके हैं तो इन पिक्चरों में ये बताया कौन इस्त्री जातिका है? कौन पुरुष जातिका है? यह बताया है, शब्द के जिस रूम से उसके पुरोश या इस्त्री होने का पता चलता है, उसे लेंग केते हैं लेंके नो भेख होते हैं, पहला कुर्ले और सथिरी लेंग, यह मैंने आपको बताया है, हे डेफिकरन भी लिक्ते हुआ है कुरूश के स्य स्मूत से, और चार्ट का पूद होता है उसे कुर्ले केते हैं, गणिषते हैं लिष्टरी बिंग ऋता है। इस्त्री लिख कहते है। उटारण कम आता बदें ची लिख रайн कि वॉटन को लोर को पूर्ण नेतयाता है। पूर्ण इस रूइस री क्मल पथं see可e था में अइसा सबस् l PayPal對對 बंसूर्ण पूलिंग और स्टिलिंग में बदल सकते हैं जैसे पूलिंग कपड़ा इस्टिलिंग कुर्सी समझ गये न मकान दुकान उपर दिये गए चित्रों में कपड़ा और मकान फूलिंग शर्ट है तथा कुर्सी और दुकान इस्टिलिंग शर्ट है निर्जीब वस्तों के अन्य उदारें पुलिंग, पूलर, कडोरा, पंखा, अब्वाज, ब्लास, जल, जूत, बस्ता, गलं, कागत, चाकु, शीशा, भाई, जहाज, किलोना, टेवी, आभी यह सब निर्जीब वस्तों है कुल्लिंग में और इस्ट्रिलिंग में नदी, एज, साइफिन, पैंसिल, कुस्तक, दिवार, बोरी, चाय, चपल, चटाई, कडोरी, थाली, किड़की, चिप्पी, माना, आदी यह निर्जीब वस्तों है, जो कि स्ट्रिलिंग में कौन सी है, और कुल्लिंग में कौन सी है, यह बताया है कुल्लिंग की पैचा है, यह चार दिला हुआ है, देखिए निम्ने लिखित शक्त कुल्लिंग होते हैं फर्स्ट है, दिनों के नाम, महीनों के नाम, देशों के नाम, राज्यों के नाम, महादिपों के नाम, ग्रहों के नाम, पहाडों के नाम, दहदों के नाम, तारों के नाम, समुन्ल वह महसाखरों के नाम, प्राय सभी बेडों के नाम यह सब भी क्या है पुलिंग शब्द समझे ना यह सारे पुलिंग शब्द है फिर है इस्ट्रिलिंग की पैचान निम्नलिक शब्द इस्ट्रिलिंग होते है पहला है बाशाय बोलिय तथा लीपिय यह सब इस्ट्रिलिंग बता रहे हैं बाशा, बाशाय बोणी, बोलिया तथा लीपिया, नदियों के नाम, जीलों के नाम, तिथियों के नाम, खेलों के नाम, आकारब तत्सम शब्द, टवड़ और हड़ से समाफ होने वारी वावाजक संगी, समझ गे ना, यह सब इसलिए शब्द की पहचान है, समझ गे? यह सबी इस्त्री लिंग है, फिर है, इसे प्रकार ता, आई, और आच से समाफ्त होने वारी वावाजक संग्या इस्त्री लिंग होती है, मतलब इसमें यह बताया है, कि ता, आई, और आच से समाफ्त होने वारी वावाजक संग्या भी इस्त्री लिंग है, जिनके पीछे यह श्त्रिलिंग शक्त है वह भी इस्त्रिलिंग है जैसे रड़ाई मदूंता बुराई कमाई मिठास खटास आधी है समझ गए लिंग परिवर्ट्रusta cooling से इस्त्रिलिंग बनाने के कुछ नियम इस प्रقد है मतलब रुली शब्द से स्ट्रीले शब्द कैसे बनाते हैं कि कुछ नियम इस प्रकार है तो पेज नमबर 19 पर दिखिए First है रुली शब्दों के अंत में आ को आ करके स्ट्रीले बनाते हैं जैसे अशब्द इसको आ बनाते है शाल चैसे ऐरें कुली इस फिली कि मुदक है ना? तो म द यह, यह द रहाय, वे वांक वीधन पूलिटे कि तो इसकॉँब गाली कि उनी दो कि तो यह, गाली कि अलो म द द यह. क्या किया है? हां? समझ में ना? यह से या में परिवतित कर दिया समझ में परिवतन कर दिया तो वो लिए शब्लों के अंत में अ, व, आ करके इस्ती लिए बनाया बताते है जैसे मौफद है तो क्या हो गया? मौफद है समझ में अ, आ में कर दिया कर दिया वो गया सेकिंड है कुलिक शब्लों के अंत में अ, आ वो तो इप्रत्य लिए का इस्ती लिए शब्लों बनाते है अ, और आ है तो इसको क्या मैंने क्या मैंने इसको और इप्रत्य समझे ना? लगा कर इसको लिए बनाई के जैसे भोड़ा तो बोड़ी समझे ना? इप्रत्य लग्या तो यह इस्ती लिए बन्या तो आप बेखो उसमें इप्रत्य लग्या तो यह इस्ती लिए बन्या तो अ, आप गे उओ समझे न, फिट है कुछ शम्द, कुछ पुलिंग शम्दों कि जान तुने एंग प्रत्या लगाते हैं कि इस तरी एंग शम्द बनाते हैं मतलब उनके एंग प्रत्या समझे आंग में एंग प्रत्या लगाते हैं जैसे नाजी तो हो गया ना तीन है ना ये प्रत्या लगया है ना तो अंग में एंग प्रत्या लगाता इस्तिर्लिंग शब्द बनाते हैं फिर फॉर्ट सेखिए पुलिंग शब्दों के अंत पे अपके इस्तान पर उतना प्रत्या लगाते सेवे इस्तिर्लिंग शब्द बनते हैं मतलब उनके पुलिंग पर अब प्रत्या लगाता है तो उसके इस्ताइटर क्या बन्जाएगा क्या बन्जाएगा इका समझे ना तो जैसे बारिया तो बन्जा बारिया ये था तो क्या बन्जाएगा इका मतलब इस्तिर्लिंग शब्द बन्जाएगा मतलब क्यांद में अब खर देखो तो उसको इस्तिर्र बनावें के इसे के लिए रियोग क्या muscles in है बारेयगा दाईह कहता है। फिर्ठ के लिदो कुछ शब्दों कुछ पूर्णिग शब्दों के क्या है नीप प्रत्य लगाते हैं असरे लिए शब्त बनते हैं मतलब उच शब्तों के अंग में नीप प्रत्य लगाते हैं नीप प्रत्य लगाते हैं नीप प्रत्य लगाते हैं तो देख हाथी का हुगया हत्मी है ना नीप प्रत्य लगाते हैं तो कुछ कूरिंग शब्दों के अंद में नीप रत्य लगाता स्रिलिक शब्द बनते हैं तो link button में देखा आपके इसके स्थानवर क्या लगने पर स्रिलिक शब्द बन जाते हैं तो चलिए आखे बढ़ते हैं फिर अधर है शिक्स वाला कुछ पुलिंग शब्दों के अंद में आ के इस्थान पे इया करके इस्थान इस्थान पे इया जैसे बेटा आ है बेटा तो क्या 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 तो क्य तो फुलिंग शब्दों के अर्थ में आख इस्तान पर किया करके इस्ति लिंग शब्द बनाते हैं इसी प्रकार से 7 देखिए फुलिंग शब्दों में यानी प्रत्य लगाकर इस्ति लिंग बनते हैं तो नौकर का नौकरानी समझे ना तो नौकत का नौकरानी मतलब आनी प्रत्य पीछे लग्या और वह स्ट्रीलिंग बन गिया एक ठोड़ा है कुछ फुर्लिंग शब्दों के अंत में आईन जोड़ कर स्ट्रीलिंग शब्द बनाते हैं समझ गए दाला तो ललाइम, समझ गे ऐन शब्द जूठ जाता है स्ट्रीलिंग बनाने के लिए डालाका ललाइम समझ गए इस सी प्रकार से उदारण दिये हुए तो आईन शब्द जूडेगा। तो वह इस्ट्रीलिंग शब्द बन जाएगा उसी प्रकार नाइत वाला देखो कुछ पुलिंग शब्तों के इस्त्रिलिंग रूम बिल्कुल अलग होते हैं जैसे दर का मादा सम्राण का सम्राइब का की राजा का रानी पुरुष इस्त्रि आधी दिये हुए तो pulling शब्दों के स्रीलिंग बिल्कुल अलग हुते हैं, कुछ के बिल्कुल अलग हुते हैं 10 वाला देखो, कुछ pulling शब्दों के अंत में इनी जोड़कर स्रीलिंग बनाया बनते हैं जैसे हाथी, हत्मी समझे न, इनी शब्द प्रत्य जोड़के बनाते हैं जैसे हांस का हंसीनी वगेरा आधिया देखना कुछ शब्द, नित्य पुल्लिंग होते हैं इन शब्दों के अप्रिश पुल्लिंग के रूप में ही होता है इन शब्दों के आगे मादा जोड़कर उन्हें इस्सिलिंग बनाया जाता है जैसे जो शब्द हमेशा मतलब पुल्लिंग रहते हैं तो उन्हें इस्सिलिंग बनाने के लिए उनके आगे मादा जोड़ दिया जाता है तो दे दो नित्य पुर्लिक और इस्ट्रिलिक पक्षी मादा पक्षी मच्छत मादा मच्छत समझे ना तो इस प्रकार से ये परिवर्तन किये जाते है इस्ट्रिलिक बनाने के लिनियर या देखिए उस शक्त नित्य इस्ट्रिलिंग होते हैं इनका प्रियोंक सदे इस्ट्रिलिंग के रूप में होता है इन शक्तों के आगे नर जोड़कर इन्हें पुल्डिंग बनाते हैं जैसे पुलिंग को इस्त्रिलिंग बनाना है तो मादा जोड दिया जाता है और इस्त्रिलिंग से पुलिंग बनाना है तो उसमे नर्ड जोड दिया जाता है नित्य इस्त्रिलिंग से पुलिंग चीड नर्ड चीडिया नर्ड जोडिया जैसे उतारनादी दिये हुए तो इस लेसन को आपको समझ में आ गया होगा अगर इसमें कोई डाउन हो तो आप में को वर्सक भूत में हो सकती हो धन्यवाद